अमेजन प्राइम वीडियो ने अपने आगामी प्रस्तावित और संभावित कार्यक्रमों को लेकर बीते महीने के मध्य में मुंबई में अफरा तफरी के बीच एक कार्यक्रम आयोजित किया। आयोजन में देश भर से लोगों को बुलाया गया। कंपनी के शीर्ष पदाधिकारी भी विदेश से इस कार्यक्रम में पहुँचे। नेटफ्लिक्स से छिटककर अब प्राइम वीडियो के करीब आ चुके निर्माता, निर्देशक करण जौहर ने इस कार्यक्रम की मेजबानी की और इसी दौरान अभिनेता विजय वर्मा की एक महत्वाकांक्षी सीरीज, मटका किंग, का भी ऐलान किया गया। लेकिन इस सीरीज की अभी तक कास्टिंग तक पूरी नहीं हो सकी है और इसका फायदा मुंबई में सक्रिय कुछ कास्टिंग एजेंट उठा रहे। राष्ट्रीय फल है। स्वाद और गुणों के आधार पर आम को फलों का राजा कहा जाता है। mango का जन्मस्थान पूर्वी भारत, बर्मा और मलाया क्षेत्र है और यहीं से यह फल पूरे भारत, श्रीलंका, उत्तरी ऑस्ट्रेलिया, फिलीपींस, दक्षिणी चीन, मध्य अफ्रीका, सूडान और दुनिया के अन्य गर्म और आर्द्र जलवायु वाले स्थानों में फैल गया। हमारे देश में आम के बाग लगभग 18 लाख एकड़ भूमि पर हैं, जिनमें से आधे उत्तर प्रदेश में हैं। बाकी आधा हिस्सा बिहार, बंगाल, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, मद्रास और अन्य राज्यों में स्थित है। कई गुणों से भरपूर है आम। आम एक बहुपयोगी फल है। कच्चे आम से अलग अलग प्रकार के अचार, जैम और चटनी बनाई जाती है। पके आम को खाने के अलावा इसका उपयोग आम का जूस और अमाकरनावड़ बनाने में भी किया जाता है। जैम अधपके आम से बनाया जाता है। आम से विटामिन ए और सी अच्छी मात्रा में प्राप्त होते हैं। ऐसे में आम की खेती से बेहतर उपज पाने के लिए जरूरी है कि कब और कैसे सिंचाई करें। ऐसे में आइए जानते हैं गर्मियों में आम में कितने दिनों पर। आम भारत का राष्ट्रीय फल है। स्वाद और गुणों के आधार पर आम को फलों का राजा कहा जाता है। mango का जन्मस्थान पूर्वी भारत, बर्मा और मलाया क्षेत्र है और यहीं से यह फल पूरे भारत, श्रीलंका, उत्तरी ऑस्ट्रेलिया, फिलीपींस, दक्षिणी चीन, मध्य अफ्रीका, सूडान और दुनिया के अन्य गर्म और आर्द्र जलवायु वाले स्थानों में फैल गया। हमारे देश में आम के बाग लगभग 18 लाख एकड़ भूमि पर हैं, जिनमें से आधे उत्तर प्रदेश में हैं। बाकी आधा हिस्सा बिहार, बंगाल, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, मद्रास और अन्य राज्यों में स्थित है। कई गुणों से भरपूर है आम।
आम एक बहुपयोगी फल है। कच्चे आम से अलग अलग प्रकार के अचार, जैम और चटनी बनाई जाती है। पके आम को खाने के अलावा इसका उपयोग आम का जूस और अमावड़ बनाने में भी किया जाता है। जैम अधपके आम से बनाया जाता है। आम से विटामिन ए और सी अच्छी मात्रा में प्राप्त होते हैं। ऐसे में आम की खेती से बेहतर उपज पाने के लिए जरूरी है कि कब और कैसे सिंचाई करें। ऐसे में आइए जानते हैं, गर्मियों में आम में कितने दिनों पर सिंचाई करना अच्छा होता है।